हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mishra ji technical YouTube channel में। दोस्तों आज है अठारह मार्च और आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे आज के दिन के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, डिटेल में समझाई गई है। करंट अफेयर के क्वेश्चंस के साथ साथ हम लोग रिवीजन भी करते चलेंगे, तो ध्यान से वीडियो देखना है और वीडियो देखने के बाद आप इसकी क्विज भी सॉल्व कर सकते हो। क्विज मिलेगी आपको एमजेटी ऐप पर, वहीं पर दोस्तों आपको audio revision, P D F file और हर प्रकार की क्विजेज, वीडियोज़ वगैरह मिल जाया करती हैं। तो अगर आपने अभी तक एमजेटी ऐप नहीं इंस्टॉल किया है तो इंस्टॉल कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं लास्ट डे के क्वेश्चंस की। लास्ट डे का पहला क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था, अरुणाचल प्रदेश ने अपना स्थापना दिवस कब मनाया? तो बीस फरवरी को मनाया था। अगला, राष्ट्रीय बालिका दिवस किसकी याद में मनाया जाता है? तो ये इंदिरा गांधी जी की याद में मनाया जाता है, नेशनल गर्ल चाइल्ड डे। ठीक है, और अगर पूछा जाए कि राष्ट्रीय महिला दिवस किसकी याद में मनाया जाता है तब आप बताएंगे सरोजनी नायडू। दोनों क्वेश्चंस के बारे में जिन लोगों ने डिटेल में आंसर किया है उन टॉप फिफ्टीन लोगों के नाम मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। चलिए अब बात करते हैं आज के पहले क्वेश्चन की। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक को निफ्टी फिफ्टी से बाहर किया गया? तो अभी हाल ही में यस बैंक को निफ्टी फिफ्टी से बाहर किया जाने का फैसला लिया गया है। उन्नीस मार्च से इसे बाहर कर दिया जाएगा निफ्टी फिफ्टी से। इसे निफ्टी फिफ्टी बैंकिंग इंडेक्स से भी बाहर किया जाएगा और अदर जितनी भी निफ्टी इंडेक्स हैं उन सभी जगहों से इसे बाहर कर दिया जाएगा। ठीक है, तो अब बात आती है कि निफ्टी फिफ्टी में जब ये बाहर हो जाएगा तो इसकी जगह पर कौन आएगा? इसकी जगह पर आएगा अब श्री सीमेंट। क्या आएगा? श्री सीमेंट आएगा इसकी जगह पर। ठीक है, और निफ्टी बैंक इंडेक्स से जब इसे बाहर किया जाएगा तो उसकी जगह पर बंधन बैंक आएगा। ध्यान रखिएगा, निफ्टी फिफ्टी में इसकी जगह पर श्री सीमेंट आएगा और जो निफ्टी की बैंक इंडेक्स है उसमें इसकी जगह पर आएगा बंधन बैंक। क्लियर। अब बात करते हैं ये निफ्टी फिफ्टी है क्या। तो निफ्टी दोस्तों ये नेशनल स्टॉक एक्सचेंज यानी एन एस ई का एक महत्वपूर्ण बेंचमार्क होता है। इसमें भारत की जो टॉप फिफ्टी लिस्टेड कंपनियां होती हैं, जो एन एस ई में लिस्टेड होती हैं यानी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड होती हैं, उन प्रमुख कंपनियों के शेयर्स इसमें शो किए जाते हैं, इंडेक्स इसमें शो किए जाते हैं। ठीक है, ये उन्हीं कंपनियों के शेयर पर नज़र रखता है निफ्टी। तो यानी टॉप फिफ्टी जो इंडिया की कंपनीज है उन्हीं का ये ग्रुप है। क्लियर बिल्कुल। चलिए अब यस बैंक आया है तो यस बैंक के बारे में हम लोग पूरा प्रोसेस जान लेते हैं। यस बैंक की स्थापना दोस्तों राणा कपूर और अशोक कपूर दो रिश्तेदारों ने मिलकर के मुंबई में की थी सन दो हज़ार चार में। कब की थी? सन दो हज़ार चार में। फिर दो हज़ार आठ में जो मुंबई का छब्बीस ग्यारह हमला हुआ उसमें अशोक कपूर की डेथ हो गई थी। राणा कपूर इसके संस्थापक बचे हुए थे और इन पर अभी वर्तमान में ई डी की जांच चल रही है। क्यों? क्योंकि यस बैंक लगातार लोन में डूबता जा रहा था। तो फिर आर बी आई ने क्या किया कि यस बैंक के पूरे के पूरे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को भंग कर दिया।
रवनीत गिल इससे पहले सी ई ओ थे, उनको भी सी ई ओ के पद से हटा दिया गया है। तो अब प्रशांत कुमार जी को एम डी और सी ई ओ बनाया गया है। अभी कुछ ही दिन पहले इनको प्रशासक नियुक्त किया गया था, लेकिन अब फिलहाल एम डी और सी ई ओ बनाया गया प्रशांत कुमार को, और सुनील मेहता को नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन बनाया गया। सुनील मेहता पी एन बी के, ठीक है, याद रहेगा आपको। साथ ही साथ एस बी आई ने उनचास परसेंट हिस्सेदारी भी खरीद ली है। उनचास परसेंट हिस्सेदारी के तहत एस बी आई ने सात हज़ार दो सौ पचास करोड़ रुपए में खरीदे हैं सात सौ पच्चीस करोड़ शेयर, यानी दस रुपये प्रति शेयर के हिसाब से खरीदे हैं। तो ये इतनी जानकारी आपको यस बैंक से होनी चाहिए। अच्छा, यस बैंक के जो रवनीत गिल, अभी मैंने बताया आपको सी ई ओ थे इससे पहले जब ये बोर्ड भंग नहीं हुआ था तब। ये क्वेश्चन पूछा गया अभी कल के S S C C H S L के एग्जाम में, इसको याद रखिएगा, मैंने बहुत बार आपको बताया हुआ है। यस बैंक के सी ई ओ इससे पहले रवनीत गिल थे। अब आने वाले दिनों में S S C C H S L के एग्जाम में यस बैंक से ये जो बाकी पॉइंट मैंने बताए हैं, यहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछे जाने के चांसेस हैं। क्यों? क्योंकि यस बैंक लगातार दोस्तों ट्रेंडिंग मुद्दा बना हुआ है। नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है an extraordinary life a biography of Manohar Parrikar नामक बुक किसने लिखा? तो दोस्तों an extraordinary life a biography of Manohar Parrikar book लिखा है सदगुरु पाटिल ने और माया भूषण नागवेकर ने, इन दोनों ने लिखा है संयुक्त रूप से। तो उपरोक्त दोनों ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। आपको नाम से ये स्पष्ट है कि ये मनोहर पारिकर जी की बायोग्राफी है। मनोहर पारिकर जी कौन थे? ये गोवा के मुख्यमंत्री के रूप में चार कार्यकाल पूरा कर चुके हैं। भारत के पूर्व रक्षा मंत्री भी रह चुके हैं। भारत के ये रक्षा मंत्री थे दो हज़ार चौदह से लेकर के दो हज़ार सत्रह तक। इनकी डेथ भी हो चुकी है दोस्तों। गोवा के ये पूर्व मुख्यमंत्री थे, ठीक है। तो इस बुक को लिखा है सदगुरु पाटिल और मायाभूषण नागवेकर ने, an extraordinary life a biography of Manohar Parrikar. इस बुक को पब्लिश करेगा Penguin Random House of India. Okay, अभी ये बुक पब्लिश नहीं हुई है। चलिए, अब ये तो है इम्पोर्टेंट बुक। तो हम लोग पिछले कुछ दिनों में जो जो भी बुक्स आई हैं चर्चे में उनके बारे में रिवाइज कर लेते हैं। अभी नवीन पटनायक जी ने एक बुक लॉन्च किया था अपने पिताजी के ऊपर, बीजू पटनायक जी के ऊपर। कौन सी बुक थी वो? The adventures of the daredevil democrat, इसे याद रखिएगा। और जो आयुष्मान खुराना जो एक्टर हैं उनकी पत्नी है ताहिरा कश्यप, उन्होंने एक घोषणा की ही की थी इंटरनेशनल वीमेंस डे के दिन की एक बुक वो लॉन्च करने वाली है। क्या नाम है इस बुक का? The twelve commandments of being a woman. क्या नाम है? The twelve commandments of being a woman. और अभी स्मृति ईरानी जी ने भी एक बुक लॉन्च किया था, उस बुक का नाम है क्रॉनिकल ऑफ चेंज चैंपियंस। तो ये जो बुक आई हैं ये रिसेंट चर्चे में आई हुई बुक्स हैं। और वैसे जितने भी इंपॉर्टेंट बुक्स आई होती हैं जो भी मंथ की, उनको मैं आपको मंथली ई बुक में दिया करता हूँ, तो वहाँ से भी आप लोग पा सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में कहाँ के मुख्यमंत्री ने C M A S T और सी एम ए टी नामक दो योजनाएं शुरू की? तो अभी हाल ही में मणिपुर के चीफ मिनिस्टर ने सी एम ए एस टी और सी एम ए टी नामक दो योजनाएं शुरू की हैं।
अब ये दोनों योजनाओं के बारे में हम लोग डिटेल में जानेंगे। पहले फुल फॉर्म जान लेते हैं। C M A S T, इसका फुल फॉर्म होता है चीफ मिनिस्टर्स अखानबा सेना रॉइजिंग जी तेंगवांग। ये मणिपुरिया लैंग्वेज में है, इसलिए मैं आपको लिख दे रहा हूँ, आप लोग नाम याद कर लीजिएगा। सी एम ए टी का फुल फॉर्म होता है दोस्तों chief ministers artist Singh ji Tengbang. ठीक है, तो अब आपको नाम से मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ। ये वाला जो है फर्स्ट वाला C M A S T, ये दोस्तों स्पोर्ट्स से रिलेटेड एक योजना है, और सी एम ए टी जो है ये आर्टिस्ट से रिलेटेड यानी कलाकारों से रिलेटेड एक योजना है मणिपुर सरकार की। तो अभी तक मणिपुर राज्य की ये दोनों योजनाएं कलाकार और स्पोर्ट्स के लिए की गई जितनी भी योजनाएं हैं अभी इससे पहले की, उसमें सबसे बड़ी योजनाएं हैं। ठीक है, अब जो ये स्पोर्ट्स वाली योजना होगी, इसके तहत दोस्तों ओलंपिक्स इवेंट्स में जो हिस्सा लेने वाले मणिपुर के खिलाड़ी हैं, जो मेडल भी जीतेंगे वहाँ पर, उन सभी खिलाड़ियों को जो चाहे वो इवेंट्स में हिस्सा ले रहे हों चाहे वो मेडल जीत रहे हों, उनको सरकार की तरफ से जो भी दी जाने वाली धनराशि थी उनको इंक्रीज़ किया जाएगा। और आर्टिस्ट वाली योजना में दोस्तों जो साठ ईयर्स से अधिक के उम्र के जो सेलेक्टेड आर्टिस्ट होंगे उनको पेंशन भी दी जाएगी, कुछ ही सेलेक्टेड आर्टिस्ट को, इसे भी ध्यान रखिएगा। तो ये दोनों योजनाएं मणिपुर सरकार की हैं और अभी तक की स्पोर्ट्स और आर्टिस्ट के लिए सबसे बड़ी योजनाएं हैं मणिपुर की। क्लियर है? चलिए मणिपुर आया है तो मणिपुर के बारे में भी जान लेते हैं। मणिपुर देख लीजिए, ये रहा मैप में। इम्फाल यहाँ की राजधानी है। N Biren Singh B J P party से यहाँ के हैं चीफ मिनिस्टर, जिन्होंने इन दोनों योजनाओं को अभी हाल ही में लॉन्च किया। नाजमा हेपतुल्ला करंट टाइम पर यहाँ की गवर्नर हैं। कीबुल लामजाओ नेशनल पार्क है मणिपुर में ही। मणिपुर देखिए डिटेल में, मणिपुर ये रहा मैप में दोस्तों। मणिपुर की स्थापना इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को हुई। ये अपना बॉर्डर शेयर करता है मिजोरम से, असम से और नागालैंड स्टेट से। क्लियर है? नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में फ्रांस ने किस कंपनी पर एक पॉइंट एक बिलियन यूरो का जुर्माना लगाया? तो अभी हाल ही में फ्रांस ने एप्पल कंपनी पर एक पॉइंट एक बिलियन यूरो का जुर्माना लगाया है। एक पॉइंट एक बिलियन यूरो यानी कि एक point two billion dollar U S dollar, और अगर करोड़ में बात करें भारतीय मुद्रा में तो नौ हज़ार एक सौ करोड़ रुपए। क्लियर है? तो याद रखिएगा यूरो क्योंकि फ्रांस की करेंसी होती है, इस वजह से यूरो में ये लिखा गया है, यूरो में जुर्माना लगाया गया है। तो एक पॉइंट एक बिलियन यूरो का जुर्माना एप्पल पर लगाया गया है। अब बात आती है कि क्यों जुर्माना लगाया गया है, तो इसके पीछे का फ्रांस ने कारण बताया है कि आर्थिक हैसियत का उपयोग करके इंडिपेंडेंस जो रिटेलर हैं, डिस्ट्रीब्यूटर हैं वहाँ के, उनके प्रति अनकम्पिटिटिवनेस व्यवहार अपनाने के लिए ये जुर्माना लगाया गया है। क्लियर है? समझ में नहीं आया हो तो एक सीधा सा एग्जांपल मैं आपको देता हूँ। जैसे मान लीजिए अमेजन की कंपनी है, इंडिया में ये अपना मार्केट करती है, मार्केटिंग करती है।
तो इंडिया में जब ये मार्केटिंग करती है तो कपड़े और भी जो भी सामान होते हैं बहुत ज़्यादा सस्ते दामों में बेचती है। इस वजह से इंडिया के जो घरेलू दुकानदार होते हैं, जो मार्केट के दुकानदार होते हैं, उन लोगों ने धरना दिया था इसी वजह से, क्योंकि ये लोग मार्केट को तोड़ना चाहते हैं एक प्रकार से। तो ऐसा ही कुछ है वहाँ पर भी, फ्रांस में भी। इसी वजह से फ्रांस ने अभी हाल ही में गाफा कर लगाया था। आपको याद होगा मैंने आपको बताया था गाफा कर। और गाफा अगर आप लोग ध्यान से देखेंगे तो चारों ऑप्शन मैंने ऐसे ही लिखा है, जी से गूगल, ए से एप्पल, एफ से फेसबुक और ए से अमेजॉन। तो इन चारों कंपनियों पर फ्रांस ने टैक्स लेने के लिए भी घोषणा की थी कि वो गाफा टैक्स लगाएगा। तो इसे भी ध्यान रखिएगा, गाफा टैक्स किसने शुरू किया? फ्रांस ने। क्लियर है, और ये होना भी चाहिए। चलिए बात करते हैं एप्पल की। एप्पल की स्थापना दोस्तों की थी स्टीव जॉब्स, स्टीव वानजेक और रोनाल्ड वाइन ने। तीन लोगों ने मिलकर के की थी, स्टीव जॉब्स ने, स्टीव वाजनेक ने और रोनाल्ड वाइन ने। कब की थी? उन्नीस सौ छिहत्तर में की थी। इसका हेडक्वार्टर कैलिफोर्निया में है, यू एस में, और इसके वर्तमान में सी ई ओ हैं टिम कुक। कौन है? Tim Cook. दोस्तों जितनी भी कंपनियों के सी ई ओ होते हैं वो उनके बारे में मैं आपको ज़रूर बताता हूं। और यहाँ से अभी कल सी एच एस एल में एक क्वेश्चन देखने को मिला था, ट्विटर का सी ई ओ पूछा गया था, तो इसे ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने किस पूर्व मुख्य न्यायाधीश को राज्यसभा के लिए सदस्य के लिए नामित किया? तो सुप्रीम कोर्ट के अभी हाल ही में रंजन गोगोई जो कि पूर्व मुख्य न्यायाधीश हैं, इनको राज्यसभा के सदस्य के रूप में नामित किया गया है। रंजन गोगोई दोस्तों भारत के छियालीसवें मुख्य न्यायाधीश थे और अभी वर्तमान में जो हैं शरद अरविंद बोबड़े जी, इनसे पहले यही थे, ठीक है, छियालीसवें, फिर सैंतालीसवें शरद अरविंद बोबड़े जी हैं। ये सी जे आई थे यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे, राज्यसभा के लिए नामित किए गए हैं। इनके कुछ ऐतिहासिक फैसलों पर हम लोग नज़र डालते हैं। इन्होंने राम मंदिर पर फैसला सुनाया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे याद रखिएगा। राफेल डील पर भी इन्होंने फैसला सुनाया था। तो ये दोनों इनके ऐतिहासिक फैसले रहे हैं। सत्रह नवंबर सन दो हज़ार उन्नीस को इन्होंने रिटायरमेंट ली है, ठीक है। चलिए राज्यसभा के बारे में भी हम लोग थोड़ा सा जानकारी ले लेते हैं। राज्यसभा में टोटल सीटें हैं वर्तमान में दो सौ पैंतालीस, इसमें बारह जो सीटें हैं ये मनोनीत की जाती हैं राष्ट्रपति के द्वारा, ठीक है। ये बारह सीटें यानी कि बारह सदस्य जो होते हैं ये विभिन्न खेल क्षेत्रों से जुड़े होते हैं, चाहे वो खेल का हो, चाहे साहित्य हो या फिर कोई कला का क्षेत्र हो, जो भी इसमें विशेष प्रदर्शन करने वाले, जो विशेष योगदान देने वाले जो व्यक्ति होते हैं उनको चुना जा सकता है। किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किया जाता है। इनका कार्यकाल होता है छः वर्षों का और मिनिमम एज इनकी होनी चाहिए थर्टी ईयर, इसे याद रखिएगा। क्लियर है। बाकी ज़्यादा डिटेल में जानकारी हम लोग राज्यसभा की डिटेल वीडियो में देखेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं।
नेक्स्ट है, कहाँ पर बने देश के सबसे बड़े धर्म चक्र को लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में शामिल किया गया? तो दोस्तों ये है यमुनानगर हरियाणा में स्थित। यहाँ पर लोहे का बनाया गया है धर्म चक्र, जो कि जनवरी दो हज़ार उन्नीस में बनाया गया था, स्थापित किया गया था। जैसा कि आपको इमेज में दिख रहा है, ये देश का सबसे बड़ा धर्म चक्र है और इसे अब लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स ने देश के सबसे बड़े धर्मचक्र होने का सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया है। क्लियर है, यमुनानगर हरियाणा में ये स्थित है। दोस्तों पच्चीस सौ साल पहले अशोक चक्र को धर्म चक्र के नाम से भी जाना जाता था। बात करते हैं इसके बारे में कुछ स्पेसिफिकेशंस की। तो दोस्तों इसका टोटल वजन है छः टन का। कितने का है? छः टन का टोटल वजन है। इसका व्यास है तीस फीट का, तीस फीट का व्यास है। इसमें टोटल चौबीस तिलियां हैं। क्लियर है बिल्कुल। तो अब ये हरियाणा में स्थित है, तो हरियाणा के बारे में भी जान लीजिए। हरियाणा मैप में देख लीजिए, राजधानी इसकी चंडीगढ़, मनोहर लाल खट्टर चीफ मिनिस्टर यहाँ के, सत्यदेव नारायण आर्य जी गवर्नर है यहाँ पर। और हरियाणा है कहाँ पर? ये रहा मैप में हरियाणा। किससे किससे अपना बॉर्डर शेयर कर रहा है? तो ये दोस्तों हिमाचल प्रदेश से, पंजाब से, राजस्थान से और उत्तर प्रदेश से अपना बॉर्डर शेयर करता है। साथ ही साथ दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश से भी अपना बॉर्डर शेयर करता है। नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में फ्लिपकार्ट ने लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी बेचने के लिए किससे समझौता किया? तो फ्लिपकार्ट ने अभी हाल ही में समझौता किया है एगोन लाइफ इंश्योरेंस से। किस लिए? अपना लाइफ इंश्योरेंस बेचने के लिए, अपने लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसीज़ को बेचने के लिए। ये दोस्तों उन कस्टमर्स के लिए शुरू किया गया है जो दस लाख रुपए तक की बीमा राशि के साथ इंस्टेंट डिजिटल पॉलिसी की डिमांड कर रहे हैं, यानी कि जिन कस्टमर्स को दस लाख रुपए तक की डिजिटल बीमा पॉलिसी चाहिए उनके लिए। चलिए अब फ्लिपकार्ट आया है तो फ्लिपकार्ट के बारे में हम लोग जान लेते हैं। फ्लिपकार्ट इंडिया की ई कॉमर्स कंपनी है। दो हज़ार सात में इसकी स्थापना हुई थी और किसने की थी स्थापना? सचिन बंसल और बिन्नी बंसल ने मिल करके। बेंगलुरु में इसका हेडक्वार्टर है और इसके वर्तमान में सी ई ओ हैं कल्याण कृष्णमूर्ति जी। अच्छा, एक न्यूज़ आई थी कि फ्लिपकार्ट की सतहत्तर परसेंट हिस्सेदारी वालमार्ट ने खरीद ली है। कितने में खरीदी थी? सोलह अरब डॉलर में, यानी सोलह बिलियन डॉलर में। इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में किसे उत्कृष्ट महिला पत्रकारिता के लिए चमेली देवी जैन पुरस्कार दिया गया? तो चमेली देवी जैन पुरस्कार दिया गया रोहिणी मोहन को और आरफा शेरवानी को, इन दोनों को दिया गया है। उपरोक्त दोनों ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। चमेली देवी जैन पुरस्कार दोस्तों ये पत्रकारिता के क्षेत्र में दिए जाने वाला अवार्ड है और ये अभी हाल में इन दोनों को दिया गया है। आरफा शेरवानी के बारे में बात करें तो ये the wire की रिपोर्टर है। किसकी रिपोर्टर है? The wire की, ठीक है। और इन्हें किस लिए दिया गया है? इन्हें दोस्तों कश्मीर और उत्तर प्रदेश में जो संघर्ष चल रहे थे अभी पिछले कुछ दिनों में, उनकी रिपोर्टिंग के लिए, और असम में एन आर सी के जो अभ्यास चल रहे थे, एन आर सी के लिए जो संघर्ष चल रहे थे, उसकी रिपोर्टिंग के लिए दिया गया है।
और वहीं रोहिणी मोहन ये फ्रीलांसर हैं बेंगलुरु की, इनको भी दिया गया है। बात कर लेते हैं चमेली देवी जैन पुरस्कार की। तो इसकी स्थापना दोस्तों उन्नीस सौ अस्सी में की गई थी, नाइनटीन एट्टी में मीडिया फाउंडेशन के द्वारा। ये पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाने वाला अवार्ड है। ये महान स्वतंत्रता सेनानी और समाज सुधारक चमेली देवी जैन के नाम पर दिया जाता है। क्लियर है। नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है, केंद्रीय शिपिंग राज्य मंत्री ने कहाँ पर रोपैक्स यात्री नौका सेवा शुरू की? तो रोपैक्स यात्री नौका सेवा शुरू किया है अभी हाल ही में महाराष्ट्र में। किसने? केंद्रीय शिपिंग राज्य मंत्री ने, जो कि है मनसुख मांडविया। तो ये यात्री नौका सेवा यानी कि रोपैक्स पैसेंजर फेरी सर्विसेज जो होगा ये महाराष्ट्र में मुंबई और मांडवा के बीच चलेगा। कहाँ से कहाँ तक? मुंबई और मांडवा के बीच में। इसका निर्माण, इस शिप का, इस नौका का निर्माण किया है ग्रीस ने। ठीक है, इसकी क्षमता की अगर बात करें तो इसकी टोटल क्षमता है दोस्तों कि ये दो सौ कारों को एक साथ ले जा सकती है, साथ ही साथ एक हज़ार पैसेंजर्स को भी ले जा सकती है। इसकी मैक्सिमम स्पीड है चौदह समुद्री मील। क्लियर है बिल्कुल। तो महाराष्ट्र में ये शुरू की गई है नौका सेवा। अब आया है महाराष्ट्र, तो महाराष्ट्र देख लीजिए मैप में। मुंबई यहाँ की राजधानी है। उद्धव ठाकरे शिवसेना पार्टी से यहाँ के हैं चीफ मिनिस्टर। गवर्नर हैं भगत सिंह कोश्यारी जी। महाराष्ट्र किससे किससे अपना बॉर्डर शेयर करता है? तो ये दोस्तों अलग हुआ था एक मई उन्नीस सौ साठ को गुजरात से, तो गुजरात से अपना बॉर्डर शेयर करता है। मध्य प्रदेश से अपना बॉर्डर शेयर करता है, छत्तीसगढ़ से, तेलंगाना से, कर्नाटका से और गोवा से भी अपना बॉर्डर शेयर करता है। क्लियर है बिल्कुल। नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में कोरोना वायरस के कारण किस फुटबॉल कोच का निधन हो गया? तो अभी हाल ही में दोस्तों फ्रांसिस्को ग्रेसिया का निधन हो गया। ये एक फुटबॉल कोच थे। कहाँ के फुटबॉल कोच थे? तो एक स्पेनिश फुटबॉल क्लब है उसके कोच थे ये, और क्लब मैनेजर भी थे। उस क्लब का नाम है एटलेटिको पोर्टाटा। ये जो आपको भी ऑप्शन मैंने लिखा हुआ है, ये क्लब का नाम है, स्पेनिश क्लब था ये। तो इसके ये कोच थे और क्लब मैनेजर भी थे फ्रांसिस्को ग्रेसिया। तो इनका अभी हाल ही में कोरोना वायरस की वजह से निधन हो गया है। हालांकि इनको ब्लड कैंसर भी था, ये ब्लड कैंसर से पहले से पीड़ित थे, लेकिन कोरोना वायरस की असर की वजह से इनकी मृत्यु जल्दी हो गई, ऐसा बताया जा रहा है। क्लियर है। तो बस दोस्तों फिलहाल आज के दिन के करंट अफेयर के क्वेश्चन से बस इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, काफ़ी कुछ जानकारियाँ मिली होंगी। वीडियो अगर पसंद आई है तो वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करो। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ the day की। आज का आपके लिए क्वेश्चन है, माइक्रोसॉफ्ट ने कोविड नाइन्टीन को ट्रैक करने के लिए कौन सी वेबसाइट लॉन्च की है? अगला, ऑल इंग्लैंड बैडमिंटन चैंपियनशिप के पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? दोनों ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, दोनों के बारे में आपको जो भी पता हो डिटेल में आंसर कीजिएगा। बात करते हैं उन टॉप फिफ्टीन लोगों के नाम की जो लोग कल की वीडियो में डिटेल में आंसर किए थे और सबसे पहले किए थे। उनके नाम है कृतिका, शुभम कुमार, सुरभि गुप्ता, रवि शंकर, अंजलि गुप्ता, दीपिका, श्याम शेर कुमार, अवंतिका सिंह, अरविंद यादव, गुरुदेव यादव, शुभम कुमार, संदीप कुमार, ज्योति पचौरी, पूजा कुमारी और हर्ष सोनी।
इतने लोगों ने डिटेल में आंसर किया है। आप लोग भी दोस्तों बेस्ट करंट अफेयर पाने के लिए आप लोग वीडियो को रोजाना देखा करो और इसे शेयर जरूर कर दिया करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।